इस वीडियो में हम देखेंगे मैं इंक्रीमेंट ऑपरेशन ठीक है और इस्टक्शन क्या होते हैं वो देखेंगे तो सबसे पहले मैं कुछ पॉइंट बदाता हूं आप उसे याद रखिए तो पहला पॉइंट है कैरी फ्लैक जो होता है अफेक्ट नहीं होता है इंक्रीमेंट ऑपरेशन में कैरी फ्लैक इस नौट अफेक्टेड ओकि यह याद रखना है आपको शेकंड जो है रिमैनिंग प्लैक अल्सो मैं भी अफेक्टेट फॉर जर्नल देखें बाकी जो रिमैनिंग फ्लैक है वो एफेक्ट होते हैं जर्नल परपस रिजिस्टर के ल वह आप्रेंड में होता है आप्रेंड यूज होता है स्टोर करने के लिए रिजल्ट को ओके फॉर्ट पॉइंट है इंक्रीमेंट जो होता है वह रेजिस्टर का होता है रेजिस्टर पेयर का होता है या मेमोरी का होता है रेजिस्टर का होगा या रुझेस्टर पेयर का होला या नuity करोगा और कैसे क्रिमेंट होता है इंक्रिमेंट होता है या आर आर्प ringing in क्रिमेंट बंड़ाтор ने आर पी या या मेमोरी प्लस वन हुगा ओकि तो याद रखना ये चीज और स्च्छी इंटर्नली देखा जाए तो प्रोसेसर के अंदर वो क्या होता है अडेशन परफॉर्म होता है ओकी अडेशन परफॉर्म याद रखेगा आप तो यह हो गया कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट अब हम देखते हैं इंस्ट्रक्शन क्या-क्या है और कौन-कौन से हैं किस टाइप क्यों होते हैं तो फर्स्ट जो है वो है आई एन आर ठीक है और यह जो होता है increment का instruction होता है और यह जो होता है 1 byte का होता है 1 machine cycle होती है and 4 T state होती है ठीक example के तौर पर R यहाँ पर क्या है एक register की value है तो example के तौर पर लेखते हैं in C sorry INR C ठीक है एक register है C, INR यहाँ यहाँ पर register है अब इसमें कोई value है मान के चलिए F, E ठीक है इस register में value store F, E अब इसको बोल रहा है increment को तो increment में क्या होगा बस plus one हो जाएगा तो value क्या हो जाएगी F, F ओके तो यह इस type से perform होता है अब इसका flag register क्या होगा वो भी देख लेते हैं ठीक है और carry अब देखे carry मैंने क्या बोला previous कुछ नहीं होगा इसका कुछ cancel ही कर दीजे effect नहीं होती जो previous status होगा वो ही रहेगा ठीक है previous status ही carry कब होगा इससे change नहीं होगी बाकी change होगी ठीक है parity number of ones कितने है इस पर depend करता है even number of ones F, F है 8 यानिक तो even number है तो one हो जाएगी value अब accumulator में carry जा रही है नहीं जा रही है तो value 0 हो जाएगी इसकी फन हो जाएगी sorry 0 हो जाएगी 0, 0 हो जाएगी अब sign bit क्या है आपे क्या है minus में नहीं है तो value क्या होगी इसकी 0 होगी यह रहा flag register की value ठीक है तो कोई memory है उसका address दिया हुआ है ठीक है उस पे हमें क्या करना increment operation perform करना है ठीक है मान के चलिए इस memory में कोई value store है 8f करके ठीक है क्या होगा 8f प्लस 1 हो जाएगा बस क्या value हो जाएगी यहाँ पे 0 और carry आएगी 1 तो यह हो जाएगा 9 0 ती state है ठीक है तो यह आपको याद रखना होगा memory में कितने का होता है और कितने का नहीं ठीक है अब flag register क्या होगा वो देख लेते हैं flag register की value क्या होगी जल्दी से देख लेते हैं तो flag register की value क्या होगी carry क्या होगा previous state होगा जीरो हो जाएगी number of ones क्या है आपे 9 है तो 9 को हम लिखते है 1001 जीरो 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 तो दो ही है तो इवेन होए इवेन होए तो इसकी value क्या हो गई फन हो गई ठीक है इसके बाद accumulator carry carry generate होई थी यहां से इस बिट से इस इस में carry generate होई तो इसकी value क्या हो जाएगी 1 हो जाएगी यह zero हो जाएगा दीरो वाला वैल्ली क्या हो जाएगी zero हो जाएगी ठीक है और if sign sign बेट क्या हो जाएगी 1 हो जाएगी ओके क्योंकि आकरी यहां पर वाना साइन मेट भी क्या होगी वान हो जाएगी ओके तो यह हो गया तो फ्लाइग रेश्टर की वैलू कि थार्ड है कि आई एन एक्स आर्पी इंक्रीमेंट हो रहा है रेश्टर पेर का ठीक है वन बाइट का होता है वन मशीन सेकल होता है एं इक्स टेट होते हैं तो एक्सम्पल के तौर पर देखें यहां पर एक रेश्टर पेर दिया है एच में क्या होता है है इसमें कोई वैलू स्टोर है मानिके चले ऐफ फ स्टोर है अब इसका इंक्रीमेंट हो रहा तो प्लस वन होगा बस क्या विल्व हो जाएगी एप्लस और कर्याइब वन जीरो कर्याइब वन जीरो कर्याइब वन जीरो ठीक है तो यह वैलू आ गए जीरो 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 इस टाइप के कुछ वैलू आई तो इसमें अब वैलू हो गई तो इस टाइप से यह परफॉर्म होता है ठीक है तो यह बात हुई हमारे इंक्रीमेंट देखें अब देखते हैं decrement तो decrement में कुछ point बता दू तो carry flag जो होता है वो affected नहीं होता है ठीक है not affected ओके second बाकी जो flag होते है remaining carry को छोड़के वो general purpose register की तरह यूज होते है ठीक है third है result ऑप्रेंड में store होता है ऑप्रेंड में store होता है फोर्थ पॉइंट है जो internally इसमें जाहिर से वहते decrement है तो internally क्या होगा subtraction होता है okay subtraction और register pair register और memory ठीक है यह चीज होती है तो आपको पता होना चाहिए आप देखते हैं पहला instruction क्या है इसमें वह है DCR ठीक DCR और कोई register की value दी होगी और यह वन बाइट का होता है one machine cycle and four T state होते है ठीक है example के तोर पे एक register FB तो DCR B अब B में कोई value है मान के चले E O ठीक एक value है तो इससे decrement करना है अब जिहां 0 है जहां carry आएगी सब बॉरो लेंगे हां से इसे तो क्या बचेगा 10 में से बन जाएगा F बचेगा उसके बाद यहां क्या बचेगा E में से एक चला गया तो D बचेगा तो यह क्या आ गया D F आ गया अब इसकी value क्या होगी 1 1 0 1 और F की value क्या होती है चार बार 1 ठीक है तो यह value आई आप देखिए flag register की value क्या होगी जलदी से देख लेते हैं carry वाला तो previous ही रहेगा तो cross कर सकते हैं जो previous value है वही carry की value होगी अब देखिए parity क्या होगी 224 ओड है value 0 हो जाएगी accumulator carry क्या होगी carry जारी है क्या नहीं गई तो इसकी value भी क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी 0 bit क्या होगी 0 होगी sign bit क्या होगी last bit होती है 1 हो जाएगी यह था पहला instruction second देख लेते हैं जल्दी से लिगी second है dcr m यहाँ पर memory है यह वन बाइट instruction होता है 3 machine cycle होती है 10 t state होती है तो dcr m में कोई value है मान कि चलिए जीरो जीर श्टोर है अब इसका decrement होना है तो माइनस वन जीरो में से इस से कहलेंगे एक बॉरो लेंगे तो f हो जाएगा f में से 10 हो जाएगा 10 में से बन जाएगा f बचेगा यहाँ पर भी same हो जाएगा 10 हुआ था तो क्या बचेगा f बच जाएगा तो f value आई अब इसके लिए यह क्या होगा यह होगा पैरेटी बिट क्या होगी पैरेटी बिट क्या हो जाएगी वन हो जाएगी यहाँ पे क्योंकि f है यहने four times one then four times one टोटल किते eight ones है even होगा value one हो गई गई accumulator कैरी क्या होगी कोई lower weight से upper weight में क्या कुछ जा रहा है क्या कुछ नहीं जा रहा है तो इसकी value क्या हो जाएगी zero होaireगी सेकेंड अब थर्ड देख लेते हैं देगें लास्ट है डेसी एक्स आर्पी आर्पी यहां पे रेश्टर पेयर है और एक नोट देना चाहता हूं यह जो लास्ट वाला यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंड है और गेट में आता है और आप भी चुका है कई बार तो यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंड है क्या चीज इंपॉर्टेंड इसमें नोट में आप धेले लिए इसमें कोई भी फ्लैग अफेक्टेट नहीं होता है नो फ्लैक्स आर अफेक्टेड ओके य उसमें perform होगा यह value, आप मान के चली कोई value है D में, D register pair में D E होता है, उसमें कोई value है F 000, आप इससे minus 1 होगा, तो क्या होगा, value यहाँ पे देख लेते हैं, 10 में से 1 जाएगा, F बचेगा, then यहाँ पे क्या बचेगा, F बचा, then वहाँ से borrow किया है, यहाँ F बचा, last वाले ने एक बहुर इसको दिया है, तो क्या बचेगा, यह बचेगा, तो answer क्या आया, F F E F F, आगई value, यह रहा final answer, इसमें कोई भी flag affected नहीं होगा, तो हमें flag रेश्टर बनाने की जरूवत नहीं है, यह खास कर आप याद रखेगा, बहुत important है, ठीक है, तो आज हमने बात की increment और decrement की, तो friends यह video पसंद आया है, तो please like कीजिए, share कीजिए, ताकि और भी लोग देख पाएं, और free की education ले पाएं, और channel को जिन्होंने अभी तक subscribe नहीं किया है, तो please subscribe कीजिए,